Hello guys and welcome to EEE IQ। और यहाँ से आज आपका भाई न्यू सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। यहाँ पे बेसिक बस नाम का रहेगा, यहाँ पे हर एक चीज़ आपको डेप्थ में मिलेगा। अभी सबसे पहले अगर हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स वर्ड के ऊपर फोकस करें तो ये आपका दो वर्ड से मिलकर के बना होता है। यहाँ पे आप साफ-साफ देख रहे हैं ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इतना दूर आपका इलेक्ट्रॉन है। तो ये इलेक्ट्रॉन प्लस मैकेनिक्स, इसमें एम ई सी एच जो होता है वो साइलेंट चला जाता है। ओके, तो अभी जो आपका फर्स्ट वर्ड है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इसके ऊपर अगर हम लोग बात करें तो हम लोग को पता है भाई कि इलेक्ट्रॉन जो होता है एटम्स के अंदर पाया जाता है। ओके, और एटम में हम लोग को पता है तीन पार्टिकल्स होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो अभी अगर हम लोग प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की बात करें तो ये तो भाई आपके न्यूक्लियस के अंदर फिक्स होता है, ठीक है, ये कभी भी मूव नहीं करता है। अब इसमें बचा सिर्फ और सिर्फ आपका इलेक्ट्रॉन, और हम लोग को पता है क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी बेसिक इलेक्ट्रिकल पढ़ा हुआ है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन होता है ये मेटल्स के अंदर क्या होता है, फ्रीली होता है, यानी मूव करता है एक तरीके से। या फिर कहिए ये जो आपका एटम के अंदर तीन लोग रह रहे हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, तो इसमें ये दोनों क्या होता है एक तरीके से फिक्स होता है, कभी भी मूव नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन है जो कि मूव करता है। ओके, तो इनको हम लोग टेक्निकल भाषा में सब एटॉमिक पार्टिकल्स बोलते हैं, ठीक है। सब एटॉमिक पार्टिकल्स में ये तीनों आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन भी, प्रोटॉन भी और न्यूट्रॉन भी। अब थोड़ा सा हम लोग अपने एटम के स्ट्रक्चर के ऊपर बात करते हैं। अभी तक जो भी आपने एटम का स्ट्रक्चर पढ़ा हुआ है भाई, या फिर कहिए जो आपने मॉडल पढ़ा हुआ है जिसमें आपको पता है न्यूक्लियस आपका सेंटर में होता है और ये फर्स्ट ऑर्बिट हो गया, सेकंड ऑर्बिट हो गया, थर्ड ऑर्बिट हो गया। फर्स्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड में आपका आठ, थर्ड में आपका अट्ठारह। तो ये जो आपका मॉडल है भाई ये काफ़ी बेसिक मॉडल है। ओके, और इसमें जो आपको बताया जाता है कि इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट में घूम रहा है, ये दो इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट में घूम रहा है, ये आठ है तो अपने ऑर्बिट में घूम रहा है, ठीक है। कभी भी इलेक्ट्रॉन सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं घूमता है, ओके, इस तरीके से कभी भी नहीं घूमता है। ये आपका कहिए इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर है। अगर आप इस इंफॉर्मेशन को लेकर के इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर आप जाएंगे तो इलेक्ट्रॉनिक्स कभी भी आपको समझ में नहीं आने वाला है। ओके, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में भाई हम लोग पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। कंट्रोल कहने का मतलब, जैसे अगर हम लोग यहाँ पे मेटल की बात करें तो मेटल में भाई जैसे अगर मेरे पास कोई बैटरी, ठीक है, ये मान लेते हैं प्लस माइनस, और इसमें मान लेते हैं मैं इस तरीके से एक वायर लगा दे रहा हूँ, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा दूँ क्योंकि वायर का अपना कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, राइट। तो इसमें जो करंट फ्लो होगा, सीधी सी बात है भाई, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो होने के चलते आपको करंट मिलेगा, ठीक है। तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है ना, ये हम लोग कभी भी कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा वो अनकंट्रोल होता है, वो हमारे हाथ में नहीं होता है, ठीक है। तो अभी इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर हम लोग पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन के ऊपर क्या करते हैं, एक तरीके से रूल जमाते हैं, मतलब उसको कंट्रोल करना सीखेंगे हम लोग यहाँ पे। ओके, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में हम लोग कभी भी इलेक्ट्रॉन को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स में हम लोग इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। अब इसको कैसे कंट्रोल किया जाए उसके लिए हम लोग डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म बनाते हैं। ओके, धीरे धीरे आपको समझ में आएगा। यहाँ पे मैकेनिक्स का मतलब ही होता है भाई मोशन एंड फोर्सेस। लिखा हुआ है the branch of applied mathematics dealing with motion and forces. Means ये जो आपका इलेक्ट्रॉन है ये क्या है, एक तरीके से मूव कर रहा है। अब उसको हम लोग क्या करेंगे, उसके मोशन को हम लोग कंट्रोल करेंगे यहाँ पे। ओके, तो अभी इलेक्ट्रॉनिक्स में इन करने से पहले हम लोग यहाँ पे 10 से 15 लेक्चर एटम के ऊपर बात करेंगे, और एटम में भी किसके ऊपर, सब एटॉमिक पार्टिकल्स। और क्योंकि यहाँ पे तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं तो हम लोग को सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है अपना इलेक्ट्रॉन के ऊपर, क्योंकि ये हम लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगर आप इस पे फोकस नहीं करेंगे ना, या फिर कहिए 10 से 15 लेक्चर अगर आपने छोड़ दिया ना, तो इलेक्ट्रॉनिक्स कभी भी आपको समझ में नहीं आने वाला भाई। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे एनालॉगस दे करके समझाऊँ तो ये कुछ ऐसे सपने की तरह होगा जो आप ड्रीम देखते हैं ना, जो सपना देखते हैं आप रात में, ठीक है, उसमें कभी-कभी आप ऐसा होता है कि वो सपना कहाँ से स्टार्ट हुआ वो आपको कभी भी याद नहीं होगा, और कहाँ पे वो ख़त्म हुआ वो भी आपको याद नहीं होगा। बस जो बीच वाला पोर्शन होता है ना वो बस आपको याद रह जाता है। ठीक है, तो अगर ये 10 से 15 लेक्चर अगर आपने छोड़ दिया ना तो पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स इसी ड्रीम की तरह रह जाएगा आपका। कहाँ से स्टार्ट हुआ आपको ये पता नहीं चलेगा, और कहाँ पे ख़त्म हुआ आपको वो भी पता नहीं चलेगा। बीच वाला पोर्शन हमेशा आपको कन्फ्यूज़न में डालते रहेगा। ठीक है, यही सबसे बड़ा मिस्टेक होता है जिसके कारण इलेक्ट्रॉनिक्स आप समझ नहीं पाते हैं। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, धीरे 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 आपको सब चीज़ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ से भाई हम लोग अपने टॉपिक को स्टार्ट कर रहे हैं और थोड़ा सा हम लोग पीछे से स्टार्ट करेंगे ताकि आप अपने सब्जेक्ट के साथ कनेक्ट हो सकें। ये आपका history of atom and their structure, ये आपके नाइन्थ क्लास का टॉपिक है और इसको हम लोग फास्ट वे में यहाँ पे समराइज़ कर लेंगे ताकि आप यहाँ पे एटम के जनरेशन को भी समझ सकें। ओके, कैसे कैसे यहाँ पे एटम का एक तरीके से जनरेशन आया, मतलब कैसे कैसे हम लोगों ने धीरे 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 एटम को भी एक्सप्लोर किया, एटम के अंदर जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स थे उनको भी एक तरीके से हम लोगों ने डिस्कवर किया। ओके, तो जो सबसे पहला आइडिया दिया गया एटम के बारे में ये था आपका फिफ्थ और फोर्थ सेंचुरी में, मतलब बहुत पास्ट में हम लोग आ चुके हैं। दो साइंटिस्ट थे भाई जिनका नाम था डेमोक्रिटस और दूसरा है आपका लियोसिपस। ओके, इसका एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन क्या हो गया मेरे को पता नहीं है, यहाँ पे स्पेलिंग लिखा हुआ है तो आप नोट्स में लिख लीजिएगा। इन्होंने एग्जाम्पल दिया कि अगर आपके पास कोई ब्रेड का टुकड़ा है या फिर कोई रोटी का टुकड़ा है तो उसको अगर आप ब्लेड से या फिर कहिए चाकू से कट करना स्टार्ट करें तो कट करते करते भाई एक ऐसा पोजीशन आएगा जहाँ पे आप उस लास्ट वाले टुकड़े को फर्दर हाफ में कट नहीं कर पाइएगा, यानी इसको आप आधा डिवाइड नहीं कर सकते हैं। ओके, तो यही चीज़ इन्होंने कहा, he said you gonna come to something, यानी एक ऐसा सिचुएशन आ जाएगा that you can not cut it into half any more, यानी उस टुकड़े को फिर आप और भी आधे टुकड़ों में नहीं बांट पाएंगे या फिर आधा नहीं काट पाएंगे, ठीक है। इसलिए इनका नाम दिया गया ऑटोमोस। ऑटोमोस का मतलब होता है अनकटेबल। ओके, लेकिन ये जो थ्योरी बताया गया भाई, ये बहुत पहले बताया गया, फिफ्थ और फोर्थ सेंचुरी में, बहुत पास्ट का ही कहानी है। तो हम लोग उतने पीछे से स्टार्ट नहीं करेंगे, हम लोग सीधे सीधे 1800 ईस्वी जो है आपका वहाँ से स्टार्ट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है और ये डायग्राम आपके ग्रुप में भी डाला गया था। ओके, तो मैं भी आपने देखा होगा। देखिए 1803 में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था जॉन डाल्टन। ओके, तो जॉन डाल्टन ने भाई एक जो एक्चुअल में डेफिनेशन होता है, ठीक है, एटम का, उन्होंने एक तरीके से सबसे पहले दिया था कि एटम जो है अपने आप में इंडिविजुअल है। इंडिविजुअल कहने का मतलब क्या, इसके अंदर कोई भी सब एटॉमिक पार्टिकल नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन कुछ भी नहीं, क्योंकि भाई 1800 ईस्वी से ये एक तरीके से स्टार्ट ही हुआ था, एटम का एक तरीके से स्टडी होना स्टार्ट ही हुआ था। ओके, तो उस समय हम लोग को नहीं पता था इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन भी होता है, फिर न्यूक्लियस भी होता है। इन्होंने सीधे सीधे कहा कि ये सबसे छोटा यानी कि ये फंडामेंटल यूनिट है जिससे लिविंग थिंग और नॉन लिविंग थिंग मिलकर के बने हुए हैं। ओके, इस तरीके से इन्होंने दिखाया और इस मॉडल को इन्होंने क्या बोला, इसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे billiard ball model. Okay, billiard क्या होता है, गेम होता है, ठीक है, और इसके अंदर जो आपका कलरफुल बॉल होता है उस तरीके से बताया गया, राइट। और इन्होंने बहुत सारे यहाँ पे आ, दो तीन लाइन और भी मेंशन किया था, उसको हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। अभी बस जनरेशन समझिए, यहाँ पे टोटल फाइव जनरेशन दिखाया गया, first generation, second, third, fourth और ये आपका फिफ्थ, राइट। तो पांचों जनरेशन, तो 1800 ईस्वी में जॉन डाल्टन ने सबसे पहले बताया कि एटम जो होता है बॉल की तरह होता है और ये इंडिविजुअल है, यानी इसके अंदर और कुछ नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे भाई साइंटिस्ट कभी भी कंफर्म नहीं थे, ऐसा भी तो हो सकता है कि अंदर में खोखला हो या फिर अंदर से ये ठोस हो, ये सब हम लोग को नहीं पता था। ओके, तो इसी चीज़ को पता करने के लिए इस पर और भी एक्सपेरिमेंट चलते रहा चलते रहा, ठीक है, एक्सप्लोर हम लोग करते गए। तो 1904 में, यानी 100 साल के बाद, ठीक है, यानी 100 साल तक जॉन डाल्टन ने जो भी बताया था एटम के बारे में उसको लोग फॉलो कर रहे थे, ठीक है। लेकिन 1904 में एक नए साइंटिस्ट आए जिनका नाम था जे जे थॉम्सन। तो इन्होंने इलेक्ट्रॉन का एक तरीके से खोज किया। इलेक्ट्रॉन कैसे हम लोगों ने डिस्कवर किया है उसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पे पढ़ ही रहे हैं ये सब इलेक्ट्रॉन को जानने के लिए, ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट है, उस पर भी बात करेंगे हम लोग। तो जे जे थॉम्सन आए, इन्होंने इलेक्ट्रॉन का एक तरीके से आविष्कार किया। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर इनको पता चल गया कि नेगेटिव चार्ज होता है, और क्योंकि जॉन डाल्टन ने कहा था कि एटम जो होता है अपने आप में न्यूट्रल होता है भाई, ठीक है। तो अगर जे जे थॉम्सन ने नेगेटिव चार्ज यानी इलेक्ट्रॉन का अगर आविष्कार कर दिया और इनको पता था पहले से कि एटम अपने आप में न्यूट्रल होता है, तो इसका मतलब हुआ कि इस एटम के अंदर कुछ ना कुछ पॉजिटिव चार्ज भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, तभी तो जितना नेगेटिव उतना ही पॉजिटिव होगा, तभी तो जाकर के ये न्यूट्रल होगा। तो इस मॉडल को इन्होंने दिया नाम प्लम पडिंग मॉडल, ठीक है, यानी जो तारबूज होता है ना उसका एग्जाम्पल दिया। तारबूज में ये जो आपका बाहर वाला छिलका होता है, ठीक है, इसको आप भूल जाइए पहले, ये जो लाल लाल जो है पोर्शन जिसको हम लोग खाते हैं, इसको इन्होंने बोला पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, इसको मैंने प्लस प्लस से दिखाया गया है। और ये जो आपका बीज होता है, ठीक है, इसको मेरे को ब्लैक कलर से यहाँ पे दिखाना चाहिए था, ये जो आपका ब्लैक कलर का बीज होता है इसमें, ठीक है, हर जगह भरा हुआ, ये आपका एक तरीके से इलेक्ट्रॉन है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों बराबर में हैं और दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं, इसलिए ऑटोमेटिक क्या है ये न्यूट्रल हो जाता है, ठीक है। इसको हम लोग प्लग पडिंग मॉडल बोलते हैं। उसके बाद जो थर्ड जनरेशन आया, थर्ड जनरेशन में भाई एक और साइंटिस्ट आए रदरफोर्ड, ठीक है, 1911। तो इन्होंने खोज किया न्यूक्लियस का, तो इसमें न्यूक्लियस मैंने यहाँ पे दिखाया है। ओके, अब न्यूक्लियस खोजा गया तो न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, ये भी हम लोग को नहीं पता एक तरीके से, ठीक है, बस अभी न्यूक्लियस खोजा गया। तो ये आपका थर्ड जनरेशन है, इसका नाम दिया गया है यहाँ पे रदरफोर्ड मॉडल, यानी इन्हीं के नाम पे रख दिया गया। ओके, और एक चीज़ समझिए कि अगर एक ही चीज़ के ऊपर बार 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 नए नए साइंटिस्ट आकर के कुछ ना कुछ अपना थ्योरी दे रहे हैं, अभी अपना कुछ ना कुछ राय दे रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि ये जो पीछे वाला, जैसे जॉन डाल्टन ने बताया या फिर कहिए जे जे थॉम्सन ने बताया, ये कहीं ना कहीं थ्योरी फेल हो जा रहा होगा, ठीक है, तभी यहाँ पे और भी साइंटिस्ट आकर के क्या कर रहे हैं, इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, फिर इसको एक्सप्लोर कर रहे हैं कि एक्चुअल में है क्या। ओके, तो ये मॉडल भी फेल हो गया, ये मॉडल भी फेल हो गया, ये मॉडल भी फेल हो गया। उसके बाद दूसरे साइंटिस्ट आए जिनका नाम है यहाँ पे बोर, यानी नाइल बोर। ओके, तो इन्होंने भी अपने नाम पे रख दिया बोर मॉडल। तो हम लोग को अभी क्या पता है, इलेक्ट्रॉन पता चल गया था, ठीक है, न्यूक्लियस भी पता चल गया था, लेकिन हम लोग यहाँ पे पता नहीं था कि इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करता है, इसका ऑर्बिट है क्या है, कुछ नहीं पता था। बस यहाँ पे बताया गया कि जिस तरीके से तारबूज होता है, तारबूज के अंदर रेड रेड जो पोर्शन है वो आपका पॉजिटिव चार्ज है, और जो बीज होता है हर जगह वो आपका इलेक्ट्रॉन है। हम लोग को नहीं पता था कि इलेक्ट्रॉन जो है ऑर्बिट में मूव भी करता है। ओके, तो यहाँ पे नील बोर आए तो इन्होंने बोला कि जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे नहीं है, ठीक है, तारबूज के बीज की तरह जहाँ मन तहाँ नहीं है, ठीक है, ये इनका अपना ऑर्बिट है, ऑर्बिट में एक तरीके से इस तरीके से ये बंधे हुए रहते हैं। ओके, तो ये भी इनका भी मॉडल फेल हो गया। अगर कोई ऑर्बिट के अंदर घूम रहा है इलेक्ट्रॉन गोल गोल, तो सीधी सी बात है घूमने के लिए, जैसे आप बाइक से घूम रहे हैं तो आपको पेट्रोल चाहिए ना, कुछ ना कुछ ईंधन चाहिए। तो यहाँ पे अगर ऑर्बिट के अंदर, जैसे अगर मैं यहाँ पे एक ऑर्बिट बना दूँ, छोटा ऑर्बिट इसका, इसमें भाई अगर दो इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूम रहा है तो सीधी सी बात है कहीं ना कहीं से इसको एनर्जी चाहिए ना, समझ रहे बात को। और अगर इसको कोई एनर्जी नहीं मिल रहा है तो सीधी सी बात है गोल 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 घूमते घूमते एक ऐसा टाइम आएगा जब इसका काइनेटिक एनर्जी एक तरीके से खत्म हो जाएगा, यानी रेस्ट में आ जाएगा, तो ऑटोमेटिक क्या होगा, घूमना बंद कर देगा। तो इसके चलते भी क्या हो गया, इनका इसका जवाब नहीं दे पाए थे ये, ठीक है। इसके चलते भी ये मॉडल क्या हो गया, फेल हो गया। ओके, उसके बाद फिर आपका एक और जनरेशन आया जो कि आपका इलेक्ट्रॉन क्लाउड मॉडल, ओके, या फिर इसी को हम लोग बोलते हैं यहाँ पे, इनका नाम था श्रोडिंजर, ठीक है। ये साइंटिस्ट हैं, इन्होंने एक्चुअल में बताया कि एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, या फिर कहीं जो न्यूक्लियस है, वो किस तरीके से एक तरीके से बंधे हुए होते हैं या फिर किस तरीके से ये अंदर में रहते हैं। ओके, तो ये आपका पाँच जनरेशन है यहाँ पे, पाँचों जनरेशन को आप यहाँ पे इस तरीके से फोटो में बना लीजिएगा। 1803, 1904, फिर आपका 1911, 1913, फिर आपका 1926, यानी इतना साल तक यहाँ पे पूरा का पूरा यहाँ पे स्टडी चला एटम के ऊपर। और इसको अगर हम लोग शॉर्टकट में दिखाया भाई तो सबसे पहला मॉडल था आपका बॉल मॉडल, ठीक है, जो कि डाल्टन ने दिया था 1803 में। उसके बाद आपका जे जे थॉम्सन आया, उन्होंने इलेक्ट्रॉन का खोज किया जिसके कारण आपका प्लम बेडिंग मॉडल आया। उसके बाद आपका न्यूक्लियर मॉडल जो कि रदरफोर्ड ने दिया, क्योंकि यहाँ पे न्यूक्लियस खोज किया गया था, मतलब अलग अलग बुक में न्यूक्लियर मॉडल भी बोल सकते हैं, रदरफोर्ड ने अपने नाम पे भी लिखा हुआ तो उस बेसिस पे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन जहाँ मन था ये तो हम लोग को पता था ही यहाँ पे, ओके। तो इलेक्ट्रॉन भी इसमें दिखा दिया गया और बीच में न्यूक्लियस दिखा दिया। उसके बाद नाइल बोर आए तो नाइल बोर ने बताया कि इलेक्ट्रॉन इस तरीके से जहाँ मन तहाँ नहीं होता है, ये इसका अपना ऑर्बिट होता है, ठीक है, ऑर्बिट में गोल गोल घूमता रहता है। लेकिन अभी जस्ट बताया कि अगर गोल गोल घूम रहा है तो कभी ना कभी ये रेस्ट पे आकर रुक जाएगा, ठीक है, फिर कहीं ना कहीं कोलाइड कर जाएगा, तो ये भी फेल हो गया, इसका जवाब पता ही नहीं था इनको, ठीक है, कि ऐसा क्यों गोल गोल घूमता है। उसके बाद लास्ट में आया जिसको हम लोग यहाँ पे बोल रहे हैं क्वांटम मैकेन, यहाँ पे मैकेनिकल होगा भाई, क्वांटम मैकेनिकल मॉडल, ओके। तो इसमें एग्जैक्ट जाकर के हम लोग को पता चला कि जो इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमते हैं ना, इस तरीके से ऑर्बिट में नहीं घूमते हैं, इनका ऑर्बिट बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, हम लोग समझ नहीं सकते। ये एक तरीके से समझिए जैसे आप कभी शाम में गए होंगे पार्क में या फिर कहीं पे भी ग्राउंड में, तो आपके सर के ऊपर कैसे मच्छर ढेर सारा एक तरीके से इधर उधर इधर उधर घूमते रहता है पूरा झुंड में, ओके। यानी या फिर कहिए जैसे बारिश होता है और उस समय अगर आप बल्ब जलाइएगा अपने रूम का तो कैसे बहुत सारा वो कीड़ा आ जाता है पंख वाला, ठीक है, तो कैसे उड़ते रहता है, मतलब बज की तरह, इस तरीके से मच्छर कैसे भन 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 ऐसे गोल गोल घूमते रहता है, ठीक है, उस तरीके से इसका रैंडम मोशन होता है, ठीक है, इस तरीके से इलेक्ट्रॉन, मतलब इसका इतना सिंपल ऑर्बिट नहीं होता है, ठीक है, ये एक मक्खी की तरह इस तरीके से बज, इसी को बोलते हैं हम लोग बज मॉडल, ओके, या फिर कहिए इसको हम लोग क्वांटम मैकेनिकल मॉडल बोलते हैं, ठीक है। तो अभी जो हम लोग पढ़ेंगे भाई, ये पूरा का पूरा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के ऑर्बिट के बारे में ही पढ़ेंगे, ओके। ये कैसे एक तरीके से रोटेट करता है, कैसे ये घूमता है, इसका ऑर्बिट क्या है, इसका ऑर्बिट का स्ट्रक्चर क्या होता है, इसी के बारे में समझेंगे। ओके, इसमें एनर्जी कैसे आता है, फर्स्ट ऑर्बिट से सेकंड ऑर्बिट में जंप करेगा तो कितना एनर्जी आएगा, फिर वापस कैसे आएगा, बहुत कुछ आपको डेप्थ में सीखने को मिलेगा। तो अभी ये बस इंट्रोडक्शन क्लास है। अभी ये पांचों जो आपका स्टेप है, यानी पांच जो जनरेशन मैंने आपको बताया, इसको आप नोट्स बना लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। तो अब हम लोग भाई ये जो यहाँ पे बेसिक मॉडल यूज़ करते हैं ना एटम का, ये एक तरीके से सिर्फ और सिर्फ बेसिक चीज़ को समझने के लिए करते हैं, क्योंकि ये जो आपका बज मॉडल होता है इसमें भी दिखाया गया है ये इलेक्ट्रॉन क्या एक तरीके से काफ़ी अलग अलग कॉम्प्लिकेटेड, यहाँ पे तो फोटो सही से बना नहीं है, ग्रुप में डाला गया था फोटो, ठीक है भाई, या फिर नेट पे आप सर्च कीजिएगा हिस्ट्री ऑफ एटॉमिक स्ट्रक्चर या फिर कोई एटम स्ट्रक्चर लिखिएगा तो ये फोटो मिल जाएगा आपको गूगल पे, वहाँ पे देखिएगा बेटर तरीके से दिखाया गया है। ओके, ये बज यानी मक्खी की तरह इस तरीके से भिन भिनाते रहता है ऑर्बिट में, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड ऑर्बिट है इसका। तो ये जो हम लोग एटम का स्ट्रक्चर लेकर के चलते हैं, फिर मॉडल रिप्रेजेंट करते हैं भाई, ये बेसिक चीज़ों के लिए समझने के लिए करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स को समझना चाहते हैं तो ये मॉडल आपका फेल हो जाएगा, इससे आप कभी भी इलेक्ट्रॉनिक्स को नहीं समझ पाइएगा। या फिर कहिए इसी को हम लोग कभी कभी ऐसे भी दिखाते हैं कि ये आपका इस तरीके से ऑर्बिट है, ये ऐसे घूमेगा ऐसे घूमेगा, फिर इधर से इधर चला जाएगा। उसी चीज़ को समझने के लिए हम लोग यहाँ पे 10 से 15 लेक्चर स्टार्टिंग में पढ़ रहे हैं अभी। ओके, तो अभी सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं जॉन डाल्टन ने, यानी जो फर्स्ट साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या क्या बोला, ठीक है। यही सबसे पहले शुरुआत इन्होंने किया था एटम के बारे में बताना। तो सबसे पहला चीज़ बताया भाई कि जो भी मैटर होता है, मैटर कहने का मतलब क्या है, तीन तरीके matter, solid, liquid, gas, okay, और अभी आपका प्लाज्मा हो गया। तो जो मैटर होते हैं वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर के बने हुए हैं, जिसको हम लोग एटम बोलते हैं। यानी इंडिविजुअल एटम कहने का मतलब क्या है भाई कि अगर आपके पास मान लेते हैं लोहा है, ठीक है, तो हम लोग को पता है लोहे का, लोहा भी छोटे-छोटे कण-, कणों से मिलकर बना, जो कि हम लोग एटम बोलेंगे, तो आयरन का एटम अलग होता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर आपके पास कोई कॉपर है, ठीक है, ये आयरन है आपका, ठीक है, अगर कॉपर है तो कॉपर का जो एटम होगा वो अलग होगा, यानी हर एक एलिमेंट का जो एटम होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक है, समझ गए। इसलिए बोला गया कि जो भी मैटर है सॉलिड लिक्विड गैस, वो इंडिविजुअल एटम से मिलकर के बने होते हैं, मतलब हर एक एटम अलग-अलग होता है। आयरन का एटम अलग होगा, कॉपर का अलग होगा, निकल का अलग होगा, समझ गए। सेकेंड लाइन इन्होंने बोला कि all atoms of a given element have identical property. अभी जस्ट बता एलिमेंट मतलब क्या, लोहा हो गया यानी आयरन हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, ये सब क्या एलिमेंट्स है। एलिमेंट्स का मतलब क्या होता है, उसको जब आप जूम करके देखिएगा तो उसके अंदर एक ही प्रकार के यानी सिमिलर एटम से मिलकर के बने होता है, आइडेंटिकल एटम से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है। तो ये लिखा है जितने भी एलिमेंट होंगे उनके अंदर सेम एटम्स पाए जाएंगे, ठीक है।
इंक्लूडिंग आइडेंटिकल मास, और सारे एटम का जो मास होगा सेम होगा। सीधी सी बात है भाई, अगर आपके पास कोई आयरन का टुकड़ा है तो इसके अंदर एटम जो मिलेंगे कैसा मिलेगा, आयरन ही मिलेगा ना। जैसे अगर मैं सोडियम की बात करें, अगर कोई सोडियम है आपके पास, ठीक है, इस तरीके का, तो आप जूम करके देखिए तो उसमें क्या मिलेगा, सिर्फ उसमें सोडियम का एटम मिलेगा ना, समझ गए। और सोडियम का एटम क्या होगा, यहाँ पे इसको कैसे दिखाते हैं हम लोग पीरियोडिक टेबल में, नीचे में हम लोग एटॉमिक नंबर लिखते हैं भाई, ठीक है, ग्यारह और ऊपर में इसका मास लिखा जाता है, ठीक है। इसको हम लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं, सॉरी इसको जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको हम लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। तो इस तरीके से आपका एक पर्टिकुलर पीरियोडिक टेबल के अंदर जो आपका एलिमेंट है उसके एटम को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। तो ये all atoms of a given element have identical property including identical mass. सबका सीधी सी बात है भाई, एटम यहाँ पे जो है इसका सबका एक ही जैसा मास होगा ना, सेम मास होगा क्योंकि सेम एटम है। Atom of different element different mass, सीधी सी बात है, अलग अलग एटम का मतलब अलग अलग एलिमेंट का अलग अलग एटम है तो अलग अलग एटम का अलग अलग मास हो जाएगा, ओके। उसके बाद कंपाउंड के बारे में बताया कि जो कंपाउंड होते हैं, कंपाउंड का मतलब क्या भाई कि दो एलिमेंट के, जैसे NaCl, ठीक है, ये क्या है आपका कंपाउंड है क्योंकि इसमें आपका सोडियम का एटम और क्लोरीन ये क्या है मिला हुआ है, ठीक है, यहाँ पे आयनिक बॉन्डिंग के कारण बंधा हुआ है, तो इसको क्या बोलेंगे कंपाउंड। कंपाउंड क्यों बोल रहे हैं, कंपाउंड और मिक्सचर में अंतर यही होता है, कंपाउंड में भाई जो रेशियो होता है ना ये हमेशा फिक्स होता है। जैसे अगर मैं पानी की बात करें एच टू ओ, इसमें दो हाइड्रोजन यानी टू इस टू वन चलेगा, दो हाइड्रोजन और वन ऑक्सीजन। तो जब भी आप चाँद पे चले जाइए, मंगल पे चले जाइए या फिर धरती पे रहिए, कहीं पे भी जा करके अगर दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन को मिलाइएगा तो हमेशा क्या बनेगा, पानी बनेगा, यानी इसका हमेशा रेशियो फिक्स होता है। लेकिन मिक्सचर में कभी भी रेशियो फिक्स नहीं होता। जैसे अगर आपके पास एक गिलास ये पानी है, अब इसमें क्या कर सकते हैं आप, दो चम्मच चीनी डाल दीजिए या फिर एक चम्मच चीनी डालिए फिर आधा चम्मच चीनी डालिए, हमेशा क्या कहलाएगा, मिक्सचर कहलाएगा। यानी मिक्सचर में कभी भी रेशियो फिक्स नहीं होता है, ओके। तो थर्ड लाइन इन्होंने बोला कि compound are formed when atoms of different element combine in a fixed ratio. Fixed ratio यहाँ पे लिखा है ना, जब भी फिक्स्ड रेशियो में कोई भी different different atom, different different element के एटम्स मिलते हैं तो कंपाउंड बनता है, ओके। तो ये भी इन्होंने बताया। फोर्थ लाइन बताया, chemical reaction involve recognition of atoms, these are neither created not destroyed. देखिए क्या बोला इन्होंने, इन्होंने कंजर्वेशन ऑफ एटम के बारे में बताया भाई, ठीक है। फिजिक्स में जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, मतलब एनर्जी को आप डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं, नहीं क्रिएट कर सकते हैं, उसी तरीके से एटम भी है। एटम को आप कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं और कभी भी क्रिएट नहीं कर सकते हैं। कब? केमिकल रिएक्शन में, ठीक है। अब ये सब भाई काफ़ी बेसिक चीज़ है, नाइन्थ क्लास का है।
समझे? तो जो लास्ट लाइन है ना यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ एटम, इसका क्या मतलब है? जैसे मान लेते हैं आपके पास पानी है एच टू ओ प्लस, अब इसको रिएक्शन करवा रहे हैं मान लेते हैं सी ओ टू के साथ, ठीक है ना। तो इसमें देखिए दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, ठीक है, यहाँ पे आपका, अ, एक कार्बन और दो ऑक्सीजन, जो तो जो भी आपका मिलेगा ना यहाँ पे, इसमें हमेशा दो हाइड्रोजन अवेलेबल रहेगा। ऑक्सीजन भी आपका कितना हो गया, ऑक्सीजन एक ऑक्सीजन है तो तीन ऑक्सीजन, यानी तीन ऑक्सीजन और कितना एक कार्बन, ठीक है। तो ये सब रहता है भाई, ठीक है, ये कभी भी आपका डैमेज नहीं होता है। अगर इधर आपका दो हाइड्रोजन है तो इसका जो रिएक्शन होने के बाद मिलेगा उसमें भी आपका दो हाइड्रोजन मिलेगा, ओके। अगर इसमें आपका टोटल तीन ऑक्सीजन है तो इधर भी आपको तीन, मतलब जितना एटम है वो आपको रिएक्शन करने के बाद भी मिलेगा, कभी भी रिएक्शन करने के बाद वो डैमेज नहीं होता है, ठीक है। यानी ना ही आप एटम को बना सकते हैं ना ही इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, नहीं ये हमेशा कंजर्व रहता है। ये फोर्थ लाइन का इसका मतलब हुआ, ओके। तो इतना सारा पॉइंट इन्होंने स्टार्टिंग में यानी 1800 ईस्वी में बता दिया था। इनका जो लाइफ स्पैन था यहाँ पे लिखा गया 1776 से एक्टिव हुए, यानी साइंटिस्ट के फील्ड में है, और अठारह सौ चौरासी तक इन्होंने किया है। लेकिन ये जो पॉइंट उन्होंने बताया भाई, यहाँ पे जो पॉइंट बताया है कुछ कुछ सही है, लेकिन बहुत कुछ यहाँ पे फेल हो गया। सीधी सी बात है, पहला तो यही चीज़ फेल हो गई कि एटम जो होता है अंदर से खोखला होता है, इसके अंदर आपके सब एटॉमिक पार्टिकल्स, ये चीज़ डिफाइन नहीं किया था इन्होंने, ओके, ये गलत हो, इसके कारण गलत हुआ। उसके बाद ये जो इन्होंने लाइन लिखा है, all atoms of a given element have identical property including identical mass, देखिए ये गलत चीज़ है। अभी हम लोग को पता है, अभी हम लोग को पता है भाई आइसोटॉप्स, ठीक है, आइसोटॉप्स के बारे में आपने पढ़ा होगा। आइसोटॉप्स क्या होता है, जैसे अगर मैं यहाँ पे हाइड्रोजन की बात करूँ तो हाइड्रोजन के तीन आइसोटॉप्स होते हैं। आइसोटॉप्स का डेफिनेशन होता है same atomic number, atomic number मतलब जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। सेम एटॉमिक नंबर कहने का मतलब क्या, एटॉमिक नंबर को वन से रिप्रेजेंट करते हैं नीचे में भाई, ठीक है। हाइड्रोजन का वन है ना, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ठीक है। तो हाइड्रोजन के कितने आइसोटॉप हैं, तीन आइसोटॉप्स होते हैं, मतलब एक ही एलिमेंट के यहाँ पे तीन डिफरेंट डिफरेंट आइसोटॉप्स मिल रहे हैं, यानी तीन डिफरेंट डिफरेंट एटम हो जा रहे हैं ना। इसमें आपका मान लेते हैं वन, इसमें टू, यहाँ पे थ्री, ठीक है। ये सब क्या है, ये तीन हाइड्रोजन के एक तरीके से आइसोटॉप्स हैं। और आइसोबार भी आपने पढ़ा होगा, आइसोबार मतलब क्या, आपका different atomic number but same atomic mass, ठीक है। एटॉमिक नंबर अलग अलग होगा लेकिन एटॉमिक मास सेम होगा, ठीक है। तो वही चीज़ लिखा हुआ है कि atoms of different element different in mass, ऐसा नहीं होता। आइसोटॉप्स आइसोबार जब आप समझ जाइएगा नहीं क्या मैं बोल रहा हूँ, तो ये लाइन इनका गलत हो गया एक तरीके से। देखिए इस लाइन के बस यही कहना भाई, इन्होंने बस यही कहा कि अगर आपके पास कोई मान लेते हैं आयरन है, ठीक है, या फिर कहिए कॉपर है, या फिर कहिए कैल्शियम है, कुछ भी है, ठीक है ना, तो इन्होंने बोला कि कॉपर का जो एटम होगा एक ही एटम पाया जाएगा, ठीक है ना। लेकिन भाई आपको पता है आज के डेट में कि कॉपर का भी क्या होगा, आइसोटॉप्स होगा। आइसोटॉप्स कहने का मतलब क्या, सेम एटॉमिक नंबर होंगे लेकिन उसका मास अलग अलग हो जाएगा। ओके, ये सब इन्होंने नहीं बताया था यहाँ पे। इन्होंने बस बताया कि अगर कोई एलिमेंट है तो उसका एक ही एटम होगा, उसका कोई फर्दर नहीं हो सकता है, नहीं उसका आइसोटॉप्स नहीं हो सकता है, ये इन्होंने कहा। तो यहाँ पे भी ये फेल हो गया। ओके, तो ये सब पॉइंट इन्होंने बताया स्टार्टिंग में। तो आज का भाई ये एक इंट्रोडक्शन वीडियो था जिसमें हम लोगों ने जनरेशन ऑफ एटम के बारे में समझा। ओके, डाल्टन ने कैसे कैसे अपना यहाँ पे पॉइंट बताया है एक एटम को लेकर के, उसके बारे में हम लोग ने समझा है। और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यानी जे जे थॉम्सन से, ठीक है। इन्होंने कैसे इलेक्ट्रॉन एक तरीके से डिस्कवर किया इसके बारे में। ओके, यहाँ से आपका मेन चीज़ स्टार्ट हो रहा है। स्टार्टिंग का कुछ लेक्चर काफ़ी बेसिक लगेगा, लेकिन यहीं से हम लोग को चलना पड़ेगा भाई, कोई ऑप्शन नहीं है हम लोग के पास। और यहाँ पे हम लोग यहाँ पे कैथोड रे ट्यूब के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें जैसे आपका ये कैथोड है, ये एनोड है, तो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि कैथोड हमेशा नेगेटिव ही होता है क्या, इसको हम लोग पॉजिटिव क्यों नहीं बोल सकते हैं, फिर ये पॉजिटिव भी हो सकता है नहीं हो सकता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो गए, उन्होंने कुछ बताया नहीं। तो भाई कैथोड नेगेटिव भी होता है, पॉजिटिव भी होता है, एनोड पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है, लेकिन अलग अलग केसेस में। ये सब हम लोग बात करेंगे जब हम लोग इस डिस्चार्ज ट्यूब के बारे में एक तरीके से डिस्कशन करेंगे वहाँ पे। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन। उसके बाद हम लोग प्रोटॉन को कैसे हम लोगों ने खोजा उसके ऊपर बात कर लेंगे। मतलब हम लोग सब एटॉमिक पार्टिकल के ऊपर फोकस करेंगे, एटम के अंदर जो आपका इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है उसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे भाई। ओके, उसके बाद फिर हम लोग ये जो लास्ट वाला आपका मॉडल था ना, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे बज मॉडल बोला है या फिर कहिए क्वांटम मैकेनिकल मॉडल बोला है, इसके ऊपर बात करेंगे। इलेक्ट्रॉन कैसे एक तरीके से ऑर्बिट में घूमता है, इंपॉर्टेंट है ये।